नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग class 6 chapter 2, इसका शीर्षक है भोजन में क्या-क्या आते हैं, इसे हम पढ़ेंगे पढ़ेंगे। आप लोग इसे आप घर पे पढ़ लेना। मैं यहाँ पर आपको कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट जो इस चैप्टर के हैं वो बताऊँगा, उसे आपके सामने क्लियर करूँगा। और आपने इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर नहीं देखा तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाकर देख ले, या फिर प्लेलिस्ट बना हुआ है वहाँ से आप लोग देख ले। तो चलिए मैं इंटरेस्टिंग इस, इस चैप्टर का जो बात है, इम्पोर्टेंट, इंटरेस्टिंग और अच्छी अच्छी बातें जो हैं उन्हें बताता हूँ, मज़ा भी आएगा आपको। तो चलिए देखते हैं इम्पोर्टेंट बात कौन कौन सी है इस चैप्टर के। देखिए आपके सामने एक छोटा सा पॉइंट है जिसे मैं आपके सामने क्लियर कर दे रहा हूँ। ये जो है यहाँ पर इस लाइन को आप देखिए, क्या कह रहा है, खाद्य सामग्रियों में हमारे शरीर की वृद्धि, वृद्धि, विकास एवं स्वस्थ रहने के लिए कुछ आवश्यक आवश्यक अवयव होते हैं। अवयव जो होते हैं मतलब वो पदार्थ होते हैं, अवयव मतलब सामग्रियाँ होते हैं। इन अवयवों को हम पोषक तत्व कहते हैं। तो आपका एक क्वेश्चन यहाँ पर क्लियर हो रहा है कि पोषक तत्व किसे कहते हैं। तो ये आपका आंसर जो है यहाँ से हो जाएगा खाद्य सामग्रियों, यहाँ से आप शुरू कीजिएगा, उसके बाद यहाँ पर आपका ख़त्म हो जाएगा। तो ये आप नोट कर लीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला इम्पोर्टेंट कौन है मेरा पॉइंट, उसे हम क्लियर करते हैं आपके सामने। तो देखिए आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आ चुके हैं, इसे हम लोग अभी क्लियर करेंगे। आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं, एक छोटा सा पॉइंट है ये, तो ऐसे आप लोग पढ़ लीजिए। देखिए क्या कह रहा है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन तथा वसा के अलावा विटामिन तथा खनिज लवण जैसे अन्य पोषक तत्व भी हमारे विभिन्न खाद्य पदार्थ में उपलब्ध, उपस्थित, उपलब्ध भी बोल सकते हैं, उपस्थित उपलब्ध रहते हैं। इन सभी पोषक तत्व को या कि हमें क्यों ज़रूरी होती है, मतलब ये जो सवाल पूछ रहा है क्यों ज़रूरी होता है, क्योंकि इससे जो होता है ना हमारे शरीर की वृद्धि होती है, हमारे शरीर को ताकत मिलता है, शक्ति मिलती है, इसलिए ये हमारे लिए ज़रूरी होता है। आप देखिए यहाँ पर कुछ दिए हुए हैं, यहाँ पर आप यहाँ पर देखिए कार्बोहाइड्रेट के कुछ स्रोत, कार्बोहाइड्रेट हमें किस चीज़ से मिलती है उसके कुछ स्रोत यहाँ पर दिए हुए हैं। ये जो आपको चित्र दिख रहा है ये कार्बोहाइड्रेट के स्रोत। तो देखिए इसे हम कवर करते हैं। यहाँ पर गन्ना फर्स्ट में आता है गन्ना, मक्का, गन्ना है, मक्का है और आलू है, और क्या है, शकरकंद है, गेहूं है, बाजरा है, चावल है, पपीता है, आम है। इस सभी को खाने से आपको कार्बोहाइड्रेट की प्राप्ति होती है, तो हमें इस सभी को खाना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं और क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सिर्फ आपको इम्पोर्टेंस पॉइंट करवाना है हमें। देखिए इसे भी पढ़ लेते हैं। कार्बोहाइड्रेट मुख्य रूप से हमें हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है, वसा से भी ऊर्जा मिलती है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे आप लोग नोट कर लीजिएगा। वास्तविकता यह है कि कार्बोहाइड्रो कार्बोहाइड्रेट की तुलना में वसा हमें अधिक ऊर्जा प्रदान प्राप्त होती है। वसा जो है उससे हमें अधिक ऊर्जा प्राप्त होती है। वसा वाले वस्तु, ऐसी वस्तु अगर आप खाते हैं जिसमें वसा होती है तो आपको अधिक ऊर्जा प्राप्त होगा। तो देखिए ऊर्जा प्राप्त होगा। वसा और कार्बोहाइड्रेट युक्त भोजन ऊर्जा देने वाली भोजन कहलाती है। आपको देखिए यहाँ पर वसा का कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं, तो आप इस सब चीज़ का सेवन कर सकते हैं। खास करके पढ़ाने वाले बच्चों के लिए तो ये सब ज़रूरी ही होता है। देखिए यहाँ पर दिया है सूरजमुखी का तेल, नारियल का तेल, सरसों का तेल, सोयाबीन तेल, तिल, मूंगफली, गिरी। तो इस सब चीज़ का सेवन करने से आपको अधिक ऊर्जा मिलेगा, क्योंकि इसमें वसा प्रचुर मात्रा में होती है। तो आपको तो ये नारियल तेल जो है, सरसों तेल, तिल, ये सब तो आसानी से मिल जाएगा, तो उसे आप सेवन क्या कीजिए। चलिए आगे देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर कुछ और दिए हुए हैं प्रोटीन। प्रोटीन जंतु स्रोत, ये जो है प्रोटीन के ये जंतु के स्रोत हैं, यहाँ पर जो दिए हुए हैं प्रोटीन के जंतु स्रोत। तो यहाँ पर देखिए मछली, मुर्गा, अंडा, मांस, दूध, पनीर, ये सब जो है जंतु से मिलते हैं। तो इसे खाने से आपको प्रोटीन प्रचुर मात्रा में मिलेगी। और यहाँ पर इधर दिया है प्रोटीन के पादप स्रोत, मतलब साग सब्जी वाला चीज़ जो पादप से मिलता है, मुझे पौधे से मिलता है। इस सोयाबीन, राजमा, तुअरा, मूंगफली, चना, मटर, ये सब खाने से आपके शरीर को प्रोटीन प्रचुर मात्रा में मिलती है। तो ये सबको आप याद कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है, इसे आप लोग नोट कर लीजिएगा। देखिए इसे मैं अभी कवर कर दे रहा हूँ। तो देखिए यहाँ क्या कह रहा है, विटामिन कई प्रकार के होते हैं जिन्हें अलग-अलग नामों से जाना जाता है। इनमें से कुछ को vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E तथा विटामिन के के नाम से जाना जाता है। विटामिनों के एक खास समूह को विटामिन बी कॉम्प्लेक्स कहते हैं। तो ये जो पॉइंट था इसे आप लोग नोट कर लीजिए। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर कुछ दिए हैं स्रोत, तो इसे आप लोग देख लीजिए, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो देखिए मैं आपको कवर कर दे रहा हूँ इस वीडियो में। तो देखिए यहाँ पर क्या क्या दिया हुआ है, यहाँ पर दिए हुए हैं विटामिन ए के स्रोत। तो ये सब जो है, ये सब, ये सारे जो आपको ऊपर में यहाँ पर दिख रहे हैं, ये सब विटामिन ए है, ये विटामिन बी, नीचे ये जो दिख रहे हैं ये विटामिन सी के हैं, और ये वाला विटामिन सी के हैं, ये वाला, और ये जो आपको दिख रहे हैं ये विटामिन डी के हैं। तो देखिए यहाँ पर मछली का तेल, दूध, आम, गाजर, पपीता, ये विटामिन ए हो गई। गेहूँ, चावल, ये हो गया आपको विटामिन बी। और यहाँ पर नीचे जो दिए हुए हैं विटामिन सी, के स्रोत तो यहाँ है संतरा, टमाटर, अमरूद, नींबू, तो ये सब सी मिलता है, विटामिन सी। और यहाँ पर डी जो है दूध मिलता है, दूध खाने से आपको मिलेगा विटामिन डी, मछली से मिलेगा, अंडा से मिलेगा, मक्खन से मिलेगा। तो ये सब आपको खाना चाहिए जिससे आपको विटामिन डी मिल सके। चलिए आगे बढ़ते हैं और इम्पोर्टेंट पॉइंट को कवर करते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है, इसे हम कवर करते हैं। संतुलित आहार यहाँ पर है टू पॉइंट थ्री, तो इसे देखिए यहाँ पर हम कवर कर ले रहे हैं। या क्या है, इसे पढ़ लेते हैं। सामान्यतः पूरे दिन में जो कुछ भी हम खाते हैं वे सब आहार हैं। जो भी हम खाते हैं सभी आहार हैं। हमारे शरीर की वृद्धि और अच्छे स्वास्थ्य के को बनाए रखने के लिए हमारे आहार में वे सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में होनी चाहिए जिनकी हमारे शरीर को आवश्यकता है। कोई भी पोषक तत्व ना ज़्यादा हो और ना बहुत कम। हमारे आहार में पर्याप्त मात्रा में रुक्षांश तथा जल होना चाहिए। इस प्रकार के आहार को संतुलित आहार कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और इम्पोर्टेंट पॉइंट को क्लियर करते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक और छोटा सा पॉइंट है, इसे भी कवर कर ही देते हैं। यहाँ पर क्या कह रहा है, जब शरीर को आवश्यक मात्रा में पोषक तत्व पदार्थ पोषक तत्व पदार्थ नहीं मिलते हैं तब इस स्थिति को कुपोषण कहते हैं। कुपोषण में क्या होता है कि शरीर जो है वह सूखने लगता है। तो यहाँ पर एक बच्चा का चित्र दिया हुआ है, आप लोग किताब में देख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए एक और छोटा सा पॉइंट ऊपर में है, इसे भी कवर कर ही देते हैं। क्या कह रहे हैं, भोजन में प्रोटीन की कमी से क्वाशियोरकर क्वाशियोरकर नामक रोग हो जाता है। चलिए आप आगे बढ़ते हैं। आप एक बार किताब पढ़ लीजिएगा जिससे आपके सारे पॉइंट्स कवर हो जाएंगे। देखिए यहाँ पर एक छोटा सा और पॉइंट है, इसे भी कवर कर देते हैं। वे रोग जो लंबी अवधि तक पोषण तत्व के अभाव के कारण उत्पन्न होते हैं उसे अभावजनक रोग कहते हैं। तो आपको सवाल आ सकता है अभावजनक रोग किसे कहते हैं, तो आप इसका आंसर यहाँ से लिख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग यहाँ पर दिए हुए हैं विटामिन और खनिज लवण लवणों के अभाव के कारण होने वाले कुछ रोग और उसके लक्षण जो दिए हुए हैं, तो इसे हम अलग वीडियो में कवर करेंगे क्योंकि इस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करना है। चलिए आगे देख लेते हैं, एक दो और पॉइंट बचा हुआ इसे क्लियर कर देते हैं आपके सामने। तो अब देखिए यहाँ पर आ चुका है हमारे सामने हमने सीखा, इसे आप लोग पढ़ा कीजिए, इससे बहुत ही ज़्यादा ज्ञान मिलता है। पूरा चैप्टर का निचोड़ यहाँ पर दिया रहता है छोटे शब्दों में। तो चलिए हम पढ़ लेते हैं इसे। हमने सीखा, क्या सीखा उसे यहाँ पर दिया गया है। देखिए पूरा चैप्टर यहाँ पर आपके सामने रख दिया गया है। तो एक एक करके हम सारे पॉइंट को यहाँ पर कवर कर रहे हैं और सारे को पढ़ेंगे।
हमारे भोजन के मुख्य पोषक तत्वों के नाम कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन तथा खनिज लवण हैं। इनके अतिरिक्त भोजन में आहारी रेशे तथा जल भी आवश्यक होते हैं। जल भी होता है या आवश्यक होता है, कोई आप कह सकते हैं। चलिए देखते हैं अगला पॉइंट। यहाँ पर देखिए, इसे हम लोग कवर करते हैं। इसमें क्या कह रहा है, कार्बोहाइड्रेट तथा वसा हमारे शरीर को मुख्य रूप से ऊर्जा प्रदान करता है। तो आप लोग इसे याद कर लीजिएगा। ये जो जितने भी यहाँ पर दिए हुए हैं सारे इम्पोर्टेंट्स हैं, सारे को आपको याद करना है। अगला पॉइंट है, प्रोटीन तथा खनिज लवण की आवश्यकता हमारे शरीर की वृद्धि तथा अनुरक्षण अनुरक्षण के लिए होता है। तो इसे भी आप लोग याद कर लीजिएगा, ये भी इम्पोर्टेंट है। अगला देखिए, विटामिन हमारे शरीर को रोगियों रोगों से रक्षा करने में सहायता करता है। तो विटामिन जो है वह हमारे शरीर को रोगों से बचाता है। तो हमें विटामिन का भरपूर मात्रा में उपयोग करना चाहिए, प्रचुर मात्रा में उपयोग करना चाहिए, प्रचुर मात्रा में खाना चाहिए विटामिन जिसमें पाया जाता है। अगला पॉइंट है, संतुलित आहार से हमारे शरीर के लिए आवश्यक सभी पोषक तत्व तथा पर्याप्त रक्षांश और जल उचित मात्रा उचित मात्रा में उपस्थित होते हैं। संतुलित आहार में तो सभी चीज़ आपको उचित मात्रा में होते हैं, तो हमें संतुलित आहार जरूर से ज़रूर लेना चाहिए। चलिए एक और दो पॉइंट और बचे हैं, उसे भी कवर कर लेते हैं। तो देखिए ये पॉइंट क्या कह रहा है, यहाँ पर छोटा सा पॉइंट है, इसे कवर कर ही देते हैं इस वीडियो में ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। देखिए इसे पढ़ दे रहे हैं, क्या कह रहा है, हमारे आहार में लंबी अवधि तक एक अथवा अधिक पोषक तत्व का न्यूनतम मतलब कमी न्यूनता से विशिष्ट रोग अथवा विकार उत्पन्न हो सकते हैं। तो चलिए आज का चैप्टर जो है मेरा यहाँ पर ख़त्म हुआ। इसका क्वेश्चन आंसर तो मैं पहले ही करवा दिया हूँ, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है या फिर चैनल पर प्ले लिस्ट बना हुआ है, उससे आप लोग जाकर देख लें और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। और यह वीडियो आपको कैसी लगी, नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए वो ज़रूर ही बताइएगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।